Hello friends, welcome to my channel आज हम बनाने जा रहे हैं लोकी की सबजी, मसाला लोकी बनाऊंगी इसमें सबसे पहले मैंने पैन में और रख दिया है, जो अच्छे से गर्म हो चुका है इसमें सबसे पहले मैं मसाले डालूँगी, सबसे पहले मैं जीरा, एक चममच कलोंजी, हाफ चममच पिसा हुआ नार्दना, हाफ चममच सोंका पाउडर, हाफ चममच थोड़ी सी ले रही हूँ हें, इस सबी को परेंगे अच्छे सी मिक्स अब इसमें डाल दियो, टमाटर टमाटर डालने के बार, इसमें मैं डाल दो, नमक according to taste, ब्रैक पैपर पाउजर, खोड़ी सी कटी हुई ग्रीन चिली, इस सबी को अच्छे से घूम लेंगे, इसके बाद इसमें मैं एक कर दूँ, पोड़ी सी कसूरी मेथी, बिस्को पांच से साथ मिनट मैं धब कर पकाऊंगी, अब देखते हैं हम इसे, यह देखते हैं, तमाटर जो है, वो हमारे अच्छे से पक चुके हैं, अब इसमें एड करूँगी मैं, आनियन, अब इसमें डालें, फोड़ी सी हज़ी, अब दो से तीन मिनट हम प्याज को भी ढब कर पकाएंगे, पांच से साथ मिनट हो चुके हैं, अब हमारे अनियन को चैक करते हैं, क्याज को हमें ज्यादा नहीं पकाना है, बस इतना ही पकाना है, इसके बाद मैं इसमें एड कर रहे हूं, लोकी जिसको मैंने दो कर बारी-पारी काट कर लिया, मिक्स करने के बाद, अब हम इसमें पानी एड करेंगे, एक कटोरी में पानी डाल रहे हैं इसमें, अब मीडियम फ्लेम का इसे, रखकर 10-15 मिनिट के लिए हमें इसे कूप करेंगे, 10-15 मिनिट हो चुके हैं, अब हमें इसे चैक करेंगे, वाँ, हमारी लोकी की सब्जी बनकर रेडी गो चुकी है, अब इसे हम हून की हेल्प से ही इसे मैश कर देंगे थोड़ा-थोड़ा, बहुत अच्छे से पक चुकी है यह, लास्ट में हम इसमें एड करेंगे, एक लेमन जूस, एक लेमन का मैने जूस निकाल रिया था, वो इसमें एड कर देंगे, और उपर से डाल देंगे थोड़ी सी कॉरियंडर लीव्स, अब हम इसी किसी प्लैटर में सर्फ करेंगे, यह देखिए हमारी लोकी की सबजी बनका रेडी हो चुकी है, इसे ट्राइ कीजिए और अपना फीडबेक मेरे साथ जरूर शेयर कीजिए, यह दो वाचिन, भाज हुआ हुआ।